नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, इस विंटर के सीज़न में जितने भी हमारे हाइब्रिड हिबिस्कस हों या फिर हमारे हाइब्रिड रोजेस हों या फिर हमारे हाइब्रिड जो आते हैं मोगरा, यानी कि आज मैं बात करने वाली हूँ गुड़हल, गुलाब और मोगरा के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र हम बनाने वाले हैं। अभी आने वाले टाइम में जितने भी हमारे हाइब्रिड प्लांट हैं, सारे बहुत अच्छे से ब्लूम करेंगे, क्योंकि ये सारे फ्रेंड्स हैवी ब्लूमिंग प्लांट होते हैं। तो जितने ही अच्छे से इनको फर्टिलाइज़ करेंगे उतना ही अच्छा आपको ये फ्लावर देंगे, कलियाँ आएंगी। क्योंकि अगर एक बार इसमें फ्लावर खिल जाते हैं तो इनको दोबारा से हमें प्रॉपर तैयार करने के लिए कुछ ना कुछ डोज देना ही होता है। जैसे कि हम लोग को एनर्जी चाहिए होती है खाने से, वैसे इनको भी एनर्जी चाहिए होती है हमारे दिए गए हुए फर्टिलाइज़र से। अगर गमले में प्लांट्स लगे होते हैं तो उन्हें हमें ही देना पड़ता है कुछ ना कुछ एनर्जी, फूड। और अगर ग्राउंड में, ज़मीन में लगे होते हैं तो नेचर्स के टच में होते हैं तो वो खुद ब खुद ऑब्ज़र्व कर लेते हैं, लेकिन गमले में लगे हुए पौधों को हमें खुद से तैयार करना होता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ गुड़हल, मोगरा और गुलाब को ऐसे कौन से फर्टिलाइज़र दें ताकि जो अच्छे से आने वाले हमारे सर्दियों में ब्लूम कर सकें और हैवी ब्लूमिंग। आप ये फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स किसी भी प्लांट को दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप इन्हीं तीनों प्लांट्स को दें। आप सारे प्लांट जितने हैवी ब्लूमिंग वाले प्लांट्स हैं उनको भी दे सकते हैं, वेजिटेबल वाले में भी दे सकते हैं। फ्रूटिंग प्लांट होते हैं जैसे कि अभी फ्रूट में आप लोगों ने नींबू लगाया होगा, अमरूद लगाया होगा, तो उसके लिए बेस्ट माने जाते हैं ये फर्टिलाइज़र। और फ्रेंड्स बिल्कुल फ्री में हमें घर के चीज़ों से तैयार करना है, तो वो कौन सा है चलिए मैं बताती हूँ। मैं दिखाती हूँ, ये मेरा मोगरा है, छोटा वाला भी बहुत ही छोटे साइज़ में है और ये मैं भी नर्सरी से बहुत जल्द लाई हूँ। तो इसमें फिर से अच्छे से फ्लावरिंग पाने के लिए हमें इनको भी देना होता है फर्टिलाइज़र। नर्सरी से जब भी लेकर आएँ तो उनको फर्टिलाइज़ ज़रूर करें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ, बताती हूँ कौन सा हम फर्टिलाइज़र तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पे बकेट में मैंने ये बीस लीटर का बकेट है और यहाँ पे मैंने कम से कम पाँच लीटर पानी लिया हुआ है। और फ्रेंड्स ये हैं उपले, आप लोग जानते हो गोबर के जो कंडे होते हैं गांव में हमारी बहनें माताएं हैं वो इस तरीके से बनाती होंगी गोबर से। तो आप भी इसी तरीके से लेकर उपले पानी में डिप करने हैं, एक हो दो हो, जितना आपको ज़रूरत है प्लांट के लिए आप उतना ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं पानी में डिप कर रही हूँ दोनों, और इसको लगभग आप एक हफ्ते दो हफ्ते जितनी दिन ज़्यादा रखेंगे ना उतना अच्छा सा डिकम्पोस्ट होके ये निकलेगा। तो यहाँ पे मैं अब डिकम्पोस्ट करने वाली हूँ और ये जब भी इस तरीके से आप बनाते हो फ्रेंड्स तो इसको ढक कर रखें, खुला बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, क्योंकि खुला अगर छोड़ते हैं तो इसमें कीड़े वगैरह फंगस लगने के चांसेस रहते हैं। तो हमेशा इनको ढक कर रखिएगा। और जब हम इनको अभी उस कुछ और प्रोसेसेस होते हैं इसमें होने रहते हैं तो क्या क्या डालना वो भी मैं बताऊंगी। तो आप इस तरीके से उपले या गोबर जो ये कंडे होते हैं ना, इनको निकालने के बाद भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने किचन वेस्ट जो सब्जियों का पानी होता है या चने का पानी होता है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। तो इसको भी मैंने डाल दिया है। कुछ दिन बाद पानी चेंज हो जाता है और यहाँ पे ये फ्रेंड्स एक हफ्ते बाद का है। अब यहाँ पे मैं अच्छे से डिकम्पोज करने के लिए दही का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे बिल्कुल खट्टी दही ले सकते हैं, जिसको हम लोग छाछ बोलते हैं। और मैं फ्रेंड्स अब दिखाती हूँ ये इनका जो बिल्कुल पंद्रह दिन के बाद का रिज़ल्ट कैसा था। ये मैं यहाँ पे ढककर इस तरीके से रखी हुई थी और देख सकते हैं इसमें इस तरीके से एक लेयर बन जाती है। लगभग यहाँ पे पंद्रह दिन के बाद में यहाँ पे खोल रही हूँ, बिल्कुल मतलब अच्छे से डिकम्पोस्ट हो गया है मेरा यहाँ पे जो फर्टिलाइज़र है। तो अब इसको हम यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मैं यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, जब भी आप इस तरीके से कोई फर्टिलाइज़र तैयार करते हो तो डायरेक्ट हमें नहीं देना है। हमें इसमें जैसे कि एक हिस्सा ये हमारा रेशो तैयार है तो इन्हीं का हमें चार गुना पानी ऐड करके देना है, डायरेक्ट ऐसे नहीं देना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो मेरे कंडे थे वो निकालना है। देखिए अच्छे से कितने अच्छे से फूल के डिकम्पोस्ट हो गया। इसको भी फ्रेंड्स हम पौधों में यूज कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा कंपोस्ट तैयार हो गया है, क्योंकि हम लोग जो गोबर की खाद होती है लगभग एक दो महीने सॉरी एक दो साल वेट करते कि हमें सड़ी हुई खाद चाहिए होती गोबर की, तो ये तो बिल्कुल प्रॉपर सड़ गई हुई है, पंद्रह दिन में तो सड़ी गई है। तो इनको हम अब पौधों में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं जो अपना रेसो तैयार करी हूँ वो बताती हूँ उसके बारे में। तो इनको मैं अलग करके फिर से यूज कर लूँगी। अब यहाँ पे देखिए निकालने के बाद में थोड़ा सा खाली हो गया। अब इसमें हम डालेंगे इसी का चार गुना पानी। तो मैंने उस टाइम पे पाँच लीटर पानी लिया था। तो पंद्रह दिन में फ्रेंड्स कुछ तो पानी सूख ही जाता है। तो यहाँ पे मैं डालूँगी पानी। तो इस तरीके से पूरी बाल्टी भर के बीस लीटर का है, तो यहाँ पे मैं बीस लीटर पानी पूरा तैयार करूँगी। तो इसको फ्रेंड्स क्या करना है, हमें लगभग सारे पौधों में देना है। प्लांट फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे दो ढाई सौ से ज़्यादा है, तीन सौ प्लस प्लांट हमारे यहाँ पे है, तो सारे प्लांट को दूंगी। वैसे ये जो लिक्विड तैयार हुआ फ्रेंड्स, ये हमें देना है फ्लावरिंग प्लांट में, फ्रूटिंग प्लांट में, वेजिटेबल प्लांट्स में। अगर आपने कोई और भी प्लांट्स लगाए हैं तो उनको भी दे सकते हैं। देने से पहले प्लांट की हमें अच्छे से गुड़ाई करनी है। गुड़ाई करने के बाद में ही इसको हमें देना है। तो यहाँ पे आप इतना ही दीजिएगा, क्योंकि हम अगर एक्स्ट्रा देंगे तो वो ड्रेनेज होल के माध्यम से निकल जाएगा, वेस्ट होगा। तो इतना मतलब मेहनत इतने दिन से अगर हम अपना फर्टिलाइज़र वेस्ट करेंगे तो थोड़ा सा तकलीफ़ तो होगी ही। तो अपने प्लांट के अकॉर्डिंग ही दीजिएगा थोड़ा थोड़ा करके। तो यहाँ पे मैं हिबिस्कस, बोगनविला और कुछ हमारे और भी प्लांट्स हैं। यहाँ पे एडेनियम है और भी मैं दिखा दूँ, मतलब सारे प्लांट को ही दे देंगे। वैसे तो मैं ऐसे फर्टिलाइज़र रोज़ रोज़ नहीं बनाती हूँ, लेकिन अगर आप मतलब बनाना चाहते हैं तो आप देखिए तुलसी प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा है। अभी हमारे जितने फ्रेंड्स हैं तुलसी प्लांट्स के लिए तो परेशानी हो रही होंगी, क्या दें, प्लांट हमारा बचा रहे, तो उनके लिए भी बेस्ट माना जाता है। ये हमारा गुलाब का प्लांट है, तो मैं गुलाब के सारे प्लांट्स को इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके दे दूँगी। हालांकि मैं कुछ ना कुछ देती रहती हूँ, अभी विंटर प्लांट्स का टाइम है तो उन्हें भी हम यहाँ पे दे सकते हैं। मोगरा, ये देखिए मोगरे का प्लांट मैंने कटिंग से लगाया है, तो उसके लिए तो स्पेशली है। हमारा ये मधुकामिनी है, ये हाइब्रिड हिबिस्कस है, यहाँ पे कनेर है, ये भी फ्लावरिंग प्लांट है, तो यहाँ मैं इनको भी दे दूँगी। बोगनविला बहुत अच्छे से ब्लूम हो रहा है इस तरीके से, तो इन सबको भी हम यहाँ पे दे सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। सो फ्रेंड, ये जो फर्टिलाइज़र होता है इसमें आपको सारे तत्व मिल जाते हैं, जैसे कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, पोटास, कैल्शियम और, और भी चीज़ें होती हैं जो कि पौधों को भी नीड होती है, खास करके जो हमारे जो हाइब्रिड प्लांट्स होते हैं उनके लिए। स्पेशली ये गुलाब मोगरा है और हमारे जो गुड़हल हैं उनके लिए भी हैं। तो अगर अच्छे से ब्लूमिंग चाहते हैं हर पंद्रह दिन में इनको इस तरीके से बना के दे सकते हैं। अगर आपका फर्टिलाइज़र बच जाता है तो उसको ढक कर रख दीजिएगा, आप उनको हफ्ते भर में देते रहिएगा थोड़ा थोड़ा करके, और पानी ऐड करके दीजिएगा। और जितना ही दिन आप इसको रखेंगे ढककर उतना अच्छे से कंपोस्ट होगा। तो आप गोबर की खाद या फिर इस तरीके से कंडे जो उपले होते हैं आप यूज़ कर सकते हैं अपने गार्डन में। तो इस तरीके से आप फ्रेंड्स ज़रूर आप लोग ट्राई करना, फिर रिजल्ट देखिएगा। हमारे गार्डन में फ्रेंड्स इसी तरीके से हमेशा ब्लूम होते रहते हैं सारे प्लांट। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताना अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना, ताकि जब मैं ऐसे ही आप लोग के साथ में कोई चीज़ शेयर करूँ इन्फॉर्मेशन वाली तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। मिलते फ्रेंड्स आपको नई वीडियो, नए प्लांट, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Happy gardening.